किस अस्कताल में हुआ है सर हम लोग नोड़ा में रहते हैं मैं और मेरे हस्पेंट अभी होली में हम लोग भिहार आये हुए थे सर फोली बनाने के लिए पूरी फामली का गेट तूगेदर था 9 अपरेल को मेरे हस्पेंट की तब्यक खराब हुई फीवर हुआ उनको काफी थे हमने कोरोना का दो तीन तीन बार टेस्ट करवाया नेगेटिव आया आटी पीसी आर के लिए दिया तो वहां पे भागलपूर में सर भागलपूर में थे हम लोग वहां पे एक दिन दो दिन व पर इंफेक्शन आया 60% लंग उनका उसमें इंफेक्टेट था डामिज नहीं था इंफेक्टेट था बस बाकी लंग का हर चीज पॉर्फेक्ट था सारा चीज नाक का गले का सब कुछ नॉर्मल था उसमें रिपोर्ट में था फिर हम लोग लोकल हॉस्पिटल है हुई उनके साथ इतनी लापरवाही हुई डॉक्टर साते थे बस विजिट के लिए दस मिनट देखके गए उसके अलावा जितने भी उहां पे नर्स थे सारे के सारे जलात थे सर फोई दवाई टक नहीं देना चाहता था पेसें मेरी मदर तचुड बेटर कंडिशन में थी थोड़ी मेरे हस्बेन बोल भी नहीं पा रहे थे उस समय तक इशारे से पानी का ऐसे से बताते प डेन जाके उनको पानी नहीं पिलाता था सर वह मुझे के फोन करतेему कि पानी पिला दो जब मैं अंदर जाती थी तो यह घला करते थे कि क्यूं जा रहा हो अंदर फिर में जाके उनको पानी पिलाती थी दीर यम्डी सिवीर इंजेक्शन का नाम आप लोगोंने कि हम ने से लिग कि बाइनने और夢 से सुझी कियो द्लइपने वुदाग से आप्ट हुआ हमने बहुँन हुआ पुद्व हैंच किया कि जंसी करके फिर हे च्टाफ कर दिया ठीर जूले मैंने देखा कि उन्होंने दो तीन बार पॉटी किया था यूरीन पास किया था कोई क्लीन करने नहीं आ रहा था सर छे घंटे से वह उसी गंदगी पर पड़े हुए थे उन्होंने मुझे फिर फोन किया बस फोन कर पाते थे सर बोल भी नहीं बस मिस्ट कॉल आती थी मैं समझ कुमार एक कंपाउंडर था वहां पे लोकल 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 भागलपूर जोती कुमार वहां का मतलब जो अटेंडेंट करोंगा उसको मैंने रिक्वेस्ट कि रिक्वेस्ट किया प्लीज आप मेरे हस्बेन की मदद कर दीजे रात में ये ये लोग रुकने नहीं दे रहे हैं बहुत जोड से, मैंने सोचा क्या हो रहा है जब मैंने पीछे मूरी तो मेरे कमर पे उस आदमी का हाथ था और मेरा तुपटा वो जोती कुमार खीच रहा था, मेरी माँ पीछे से चिलाई, मेरे हस्बिन ऐसे होने लगे पूरा पसीना उनको चल गया, कुछ बोल नहीं पा रह बढ़ कीच रहा है और जब मैंने उस आदमी को देखा ना तो मुस्कुरा रहा था, मैं आयसे तो पत्टा कीचा और मैं कुछ नहीं बोल पाई, ड़ से कि मेरे हस्में नहीं है है मेरी माँ यहां पे है, यो लोग कुछ कर देगा, इस दर से मैं कुछ नहीं, बाहर निकली मे पाहर निकल के मैं दहम से बैट गई वार्मी मीरे पास भी रहाया मुसकुरा के बोला मैं ध्यान रखोंगा मैंने ठीक है अप ध्यान रखना मैंने कुछ नहीं बोला उसको कुछ भी नहीं yes तीन दिन बार ऐसे ही कोई कोई सोविधा नहीं कुछ नहीं मेरे हस्पेन की तब्याद उस दिन से बिगरी जब रात के दो बजे में मेरी मधर के बगल वाले बेड़ पे एक अंकल मासक उनका हंट गया था और वो अंकल चिला चिला के नर्स को बुला रहे थे और मेरी मम्मी च जल्दी आई यह मर जाएंगे कोई नहीं आया और अंकल ने दम तोड़ दिया ऐसे तीन-चार लोग उस दो-तीन दिन के अंदर दम तोड़े हैं बिना के बिना नर्स के आए सारी नर्स टेबल कुरसी लगा के सो जाती थी कहती थी पागल हो गये हैं हम ही अब मर जाएंगे चकर में तो क्यों जॉब कर रहे हो छोड़ दो आपकी जगर कोई और आजाएगा उसके बाद वहां से लिए बाइप वहां उस हॉस्पिटल में नहीं अब लेबल था मेरे हस्बें के बगल वाले बेड़ पे चार लोग 6-7 घंटे में चार लोग खतम हुए क्यों खतम वहां बलाते उलटके गिर गहे पूरा पूर्व फूट कि बलड बलड और मर गए वहां वहीं पर इतना मेरे हस्बेंड डर गए शाम होते हुते ने अचलर पूरा ये सब राई हो गया एक लेयर हॉइट कलर का जम गया उनके ऊपर बहुत जयादा खराब हो गई हुम लोह क बहुत सब्सक्राइब अरह कोरा तुर् aument आप트 के लिए उलिए 2 पद्राइब गई औरवाजह स़ने ग्राइब चता लीरी मिरे सब्सक्राइब तो उन्होंने देखा क्या, कि मास्क लगा होता है ना, उस में जिन Like फटा होता है ना, वो पाइप ही नहीं लगाया था सर, बस Mask लगाकर छोड़ दिया था, ऐस सुझे स्पछाई आ चाही आए ही नहीं रहा तफिर उस दिन इतना डर गये, वो बोले नहीं, हमको कहीं बाहर लेकर चलो, दिल्ली में सेर, हमने बेटका किया, बहुत पता नहीं था दिल्ली में, कहीं भी जगा नहीं था, हम पतना आये, राजश्वर हॉस्पिटल में सेर, पतना आये, यहां पे इन्हों ने कहा, मेरे हस्बन रोने लगे कि मेरी वाइप को भेज दो वह रही कि तो मैं ठीक हो जाओंगा इन लोगों ने नहीं अलाओ किया सर मैंने देखा एंबुलेंस से हम लोग भागलपूर से पटना आये थे राजश्वर रास्ते में उनको तीन बार पौटी हुई थी सर उसी गंदे ब मैंने का सर वो बुला रहे हैं किसी को बाहर से तो एक डॉक्टर मुझे कहता है अरे छोड़िये ना वो छोड़ा तो ऐसे ही बॉख ला रहा है जब से आया है मैं मैं उस समय कुछ नहीं कर पाई पर उसके बाद उनका ऑक्सिनल लेवल जब 37 हो गया तब मेरे साथ मेरे 24 मेंने कर दिया दस मिनट में मेरे बाबो का मेरे बाबो का ऑक्सिजन लेवल में बढ़ा दिया उसके बाद इन लोगों ने मुझे बोला मैंने बोला सर अटेंडेंट अलाउड है सार एक अटेंडेंट बैठे हुए थे तो एक डॉक्टर ने मुझे बोला अटेंडेंट अ एक महीने पर ब्रज किया है मैंने बाबू को बहुत ठीक कर दिया इतना स्ट्रॉ लगा के सर मास्क के अंदर से स्ट्रॉ लगा के बाबू को मैंने जूस दाल डोटी सब कुछ पिला एतने ठीक हो गए ना कि जो डॉक्टर फ़र्स्ट दे बोला था यह बचेगा नहीं वो ऑक्सीजन का किल्ड्द सर मेर baaopu डड़ गया बहुत ज्यादा ऑक्सीजन सिलिंडर देखता था और कहता था हां वो मैं कैते थी नहीं खबंầगा बाबूं डेड़ आगए घंटे के लिए सरा और सप्लाइब रहता था बाद में हमें पता चला यह लोग बलैक ब्रैक मार्केटिंग कर रहें अंदर में ओक्सीजन सिलिन्डर का जो कम जो ऑस्पताल वाले हैं ना वो ऑक्सीजन सप्लाई बंद कर देते थे ताकि बेचैन होके लोग खाड़ी दे उन्हीं से हम भी खाड़ी दे सर मैंने भी खाड़ीदा क्या करते श्या करते हमें भी तो परसों सरु सुबह में हमारे पास एक ही कि छिलिंडर था कई अव गया एक की